स्वागत है दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल फुचल टेक में और आज हम एंबोक्सिंग करेंगे रेड्मी के टॉन्टी की करते हैं इसकी आउट्ड टार उनबोक्सिंग कोई निकालते हैं आज कोई निकालते हैं इसको बहार और सबसे पहले हमें Samsung को डुक के करते हैं इसका शबूती ब्लग तो फोन की प्रोटेक्शन के लिए एक अच्छा केस है अब देखते हैं हमारी मैन यूनिट को और ये निकाली हमने हमारी मैन यूनिट बहार इसको भी रखते हैं एक बार साइड में यह है मारे पास एक USB 2 USB Type-C केबल जो की सपोर्ट करती है फास्ट चार्जिंग को और यह है वो फास्ट चार्जर एडप्टर जिसका वोल्टेज है 9V 2.0 MP रहेनी की 18W का यह चार्जर रहे इंटिंग वाट फास्ट चार्जिंग है यह हमारी मैन यूनिट तो उतारते हम इसका प्लास्टिक रैप तो उसके बाद में करते हैं फोन को बूट तो हमें रियर सैड में मिल जाता है ट्रिपल कैमरा सेट अप और उसके नीचे मिल जाती है LED प्लेस और उसके नीचे यह आई मैं नंबर का श्टिंगर इसको वतारता हूं और स्टार्ड में लगाता हूं और न नेचे कर नेचे में जाता ऊcit प्राइंर से वामें मिल जाता है कि यॉश्ट टैप सी पोर्ट और लेट सेड वे मिल जाता है सिम एकुर्ट कर ना चाहिए है थाविडब इसका क्या triple slot है क्या कैसी है बिलकोल ये है एक double slot SIM ना hybrid है ना triple slot है memory card कोई option नहीं है और left side के अगर phone के हम बात करें तो वो है पूरी तरह से clean उपर की side के अगर हम बात करें तो हमें यहां मिल जाता है pop-up camera उसके बगल में हमें मिल जाता है 3.5 mm jack और उसके बगल में हमें मिल जाता है secondary microphone फोन करते हैं हम बूट और country select करते हैं हम इंडिया यह हो चुका है हमारा phone boot और हो गया है lock unlock और अब देखते हैं सबसे पहले हम जाके इसकी setting में कि हमें क्या कुछ इसका version मिलता है क्या कुछ और मिलता है जो android security page level है वो June 2019 का है और MIUI 10.3 पर काम करता है और android version है वो है 9 Pie तो मोडल का नाम है वो है Redmi K20 storage है वो 64GB और RAM है वो है 6GB और प्राइस इसकी वो है 22,000 रुपए यानि की थोड़ा सा overpriced phone है अगर protection की बात करें तो आगे और पिछे Gorilla Glass 5 का हमें protection दिया गया है फोन वेट के अंदर ठीक ठाक है और एकदम premium फील करता है पीछे की जरब जो है वो primary camera है वो है 48 MP का और जो front camera है pop-up selfie camera वो है 20 MP अब एक बार हम इसका camera test जरूर करना चाहिए तो camera test के लिए मैं इसके एक random सी कोई photo click करता हूँ और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या कुछ इसकी camera की quality है तो देखी आगे करता हूँ एक random सी photo click और यह होगी एक photo click और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी तो camera है वो वास्तों में अच्छा बेक मैं इसका selfie टेस्ट और करना चाहूँगा और यह निकलने का और अंदर जाने का टाइम है वह भी बहुत कम है यह अच्छी बात है और अब मैं इसके आपको एक व्यूडियो जरूर रिकोड करके दिखाता हूँ और यह 40MP का हमेरे पास अलग सेक्सेस है तो मैं इसकी एक और photo लेना चाहूँगा और यह 48MP का camera और अब मैं देखोंगा इसकी details जो की काफी आगे तक हैं बिल्कुल यह मैं सूट कर रहा हूँ रेडमी K20 से और काफी अच्छा लुक आ रहा है शारो तरफ मोसं भी अच्छा है रेडमी K20 में जो प्रोसेसर हो है स्नेप ड्रेगन 730 जो की 8nm की टेक्नोलोजी पर काम करता है जो की एक अच्छी बात है और इस प्राइस में थोड़ा सा ही बस दो हजार रुपए या हजार दो हजार रुपए यह और प्राइस लगता है बाकी फोन में कोई कमी नहीं है फोन एक दम चांदार है एक दम क्ली करता हूं एक सेलफी Jiा है अब करते हैं इसका एक शिक्यूरटी टेस्ट की काम कर रहे तो बस security में थोड़ा सा एक second का time लगता है face unlock और in display fingerprint दोनों में बाकि phone एकदम जबर जासत है कोई दिक्कत नहीं है 18 watt की fast charging है और 4000 mAh की बड़ी बेटरी है तो मेरे इसाब से काफी अच्सा phone है बस थोड़ा सा price में justify नहीं करता है अगर 20,000 या 19,000 का होता तो काफी स्यांदार होता color काफी स्यांदार है इसका तो यही थी इसकी unboxing और वीडियो देखने के लिए thank you और चैनल को subscribe जरूर कर देना